Delight IAS पर आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। एक इंपॉर्टेंट न्यूज आईआर के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करने जा रहे हैं। ठीक है, लगातार चौथी बार अमेरिका का एक आयोग है जिसने रिपोर्ट जारी की है और उसने यह अमेरिका के राज्य विभाग से आग्रह किया है कि भारत को वह ब्लैकलिस्ट कर दे। ठीक है, काली सूची में डाल दें भारत को। किस चीज़ को लेकर रिपोर्ट है? ठीक है, कहा यह गया है कि भारत में जो है अल्पसंख्यकों पर अत्याचार जो है वो लगातार भारत सरकार की तरफ से बढ़ता चला जा रहा है, ये रिपोर्ट का कहना है, है ना। और लगातार चौथा साल है जब इसने ये सिफारिश की है। क्या है पूरा मुद्दा, इसको गंभीरता से जानने का प्रयास करेंगे। भारत के विदेश मंत्रालय का इस पर क्या रिस्पॉन्स है और बाद में अमेरिका के जो, जो राज्य सचिव हैं या जो राज्य डिपार्टमेंट है, स्टेट ऑफ डिपार्टमेंट जो अमेरिका का है, उसका इस पर क्या रिएक्शन है, ये सब चीज़ों को लेकर बहुत अच्छे से समझने का प्रयास भी करेंगे। और साथ में देखेंगे कि जितने ये अंतर्राष्ट्रीय आयोग हैं इसमें भारत को हमेशा टारगेट क्यों किया जाता है, है ना। तो मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों का अच्छे से प्रिपेयर हो जाएगा। ठीक है, जल्दी से देखें। देखिए भाई, सबसे पहले इस कमीशन को देखें, यह United State Commission on International Religious Freedom है, है ना। यह एक स्वतंत्र आयोग है। अमेरिका में एक कमीशन है, ये सरकार से इसका कोई लेना देना नहीं है, जो कि अब अमेरिका ने कहा है। ठीक है, तो ये एक इंडिपेंडेंट बॉडी है, ये हमेशा मतलब हर साल जो है एक रिपोर्ट जारी करता है, खास करके क्योंकि इसका नाम ही क्या है, religious freedom को लेकर है, धार्मिक स्वतंत्रता को लेकर एक रिपोर्ट जारी करता है ये संस्थान। ठीक है, पता होना चाहिए कौन सा स्टेट में है, खास करके आपको पता होना चाहिए कि अमेरिका का एक संस्थान है। दूसरी बात, इसने क्या बोला है, इसने बोला है, और जी चौथे साल है लगातार जिसने इसमें सिफारिश की है कि भारत को ब्लैक लिस्ट में जोड़ा जाए, क्योंकि भारत में स्थितियां जो हैं, धार्मिक अल्पसंख्यक जो हैं उनको लेकर भारत की स्थितियां लगातार पिछले चार पांच सालों से बिगड़ती चली जा रही हैं। ठीक है, तो इस चीज को लेकर भारत के विदेश मंत्रालय का क्या बयान आया, तो भारत के विदेश मंत्रालय ने इसको लेकर एक चीज बोली है कि देखिए यह जो रिपोर्ट है ना, यह पक्षपाती है। सबसे पहला वर्ड याद रखिएगा, भारत ने इसको बायस्ड रिपोर्ट बोला है। दूसरा, भारत की तरफ से यह बोला गया है कि यह किसी एक स्पेसिफिक मोटिवेशन के लिए बनाई गई है। ठीक है, खास करके भारत को टारगेट करने के लिए बनाई गई है जानबूझ के कि भारत जो है, जबकि भारत में चीजें सब कुछ नॉर्मल है, कोई दिक्कत है नहीं, अमेरिका में अपने स्तर पर आपको पता है कि किस तरह से ब्लैक और व्हाइट्स को लेकर चीजें होती हैं, फिर भी अमेरिका जानबूझ के भारत को इन सब चीजों को लेकर टारगेट करता है। ठीक है, तो भारत ने तो पूरी तरह से इस रिपोर्ट को नकार दिया है, भारत सरकार ने। ठीक है, आगे देखते हैं, जब भारत सरकार का सख्त रवैया, जब सख्त रवैया किसने देखा, अमेरिका ने, तो खास करके अमेरिका के स्टेट डिपार्टमेंट ने भी इस चीज को लेकर रिपोर्ट जारी की और उन्होंने ये बात बोली कि देखिए यह जो आयोग है, जिस आयोग के बारे में अभी हम लोगों ने देखा, यह आयोग एक स्वतंत्र आयोग है। उन्होंने पहली बात यह बोली कि यह एक स्वतंत्र आयोग है और दूसरा, इसमें राज्य का कोई दखल नहीं है।
राज्य का कोई दखल नहीं है। वहीं दूसरी चीज यह बोली अमेरिका के स्टेट ऑफ डिपार्टमेंट ने कि अगर आप देखेंगे तो यह जो आयोग है ये खास करके अमेरिका में, USA में जो है अल्पसंख्यक जो है उनके अधिकारों की बात करता है, ठीक है। तो यह खास करके इसकी रिपोर्ट उस पर फोकस्ड होती है। तो अगर आपको पता है कि उस पर फोकस करता है तो इसको बात ही नहीं करनी चाहिए ना भारत की, क्यों बात कर रहा है ये। तो खास करके अगर आप देखेंगे तो अमेरिका जो है कहीं ना कहीं पर दोगलेपन का एक प्रस्तुतिकरण करने का प्रयास कर रहा है, है ना। खास करके खुद ही जब स्टेट डिपार्टमेंट आपका जो वहां पर एक आयोग बना है वो भारत के खिलाफ रिपोर्ट जारी कर रहा है, इसका मतलब क्या है, आपके कहीं ना कहीं पर आपकी निगरानी में ये चीजें हो रही हैं, तो आपको उसको रोकना चाहिए था। अब देखिए भाई, इस चीज को लेकर थोड़ा अच्छे से समझने का प्रयास करिए। देखिए भारत और अमेरिका, आपको पता है लगातार पिछले कुछ दौर में अच्छे रिलेशन भी हुए हैं, कई जगहों पर टकराव भी रहा है। कौन कौन से क्षेत्र में, जैसे अब आपको पता होगा क्योंकि चीन का उभार हो रहा है, है ना, चीन का उभार हो रहा है, जिसके चलते भारत और अमेरिका का करीब आना लगभग लगभग समय की मांग है, है ना। तो इसके चलते भारत और अमेरिका करीब भी आए। आपने देखा होगा किस तरह से भारत ने रक्षा समझौते किए अमेरिका के साथ, किस तरह से अमेरिका ने भारत को रक्षा साझेदार का दर्जा दिया, रक्षा साझेदार का दर्जा दिया जब ट्रंप सत्ता में थे। उसके अलावा लिमोआ जैसे कई एग्रीमेंट या जियो स्पेशियल सूचना को लेकर, इंफॉर्मेशन को लेकर भारत ने लगातार ये एग्रीमेंट किए, है ना। उसके अलावा आप देखोगे कि भारत और अमेरिका कहां पर क्वाड में आपको साथ दिखते हैं, है ना। क्वाड देशों, चार देशों का ग्रुप है जिसमें भारत है, जापान है, ऑस्ट्रेलिया है और कहीं ना कहीं पर इंडिया, आपका जो ऑस्ट्रेलिया भी है वो भी शामिल है, है ना। तो इंडिया, अमेरिका, भारत और जापान और ऑस्ट्रेलिया जो है ये चार देश क्वाड में, और इनका उद्देश्य क्या है, इंडो प्रशांत में चीन को काउंटर करना है, इंडो प्रशांत के क्षेत्र में चीन को काउंटर करना है। तो ऐसी सिचुएशन में तो भारत और चीन के हित आपस में मिल रहे हैं, बट दिक्कत एक जगह हो जा रही है, आपको पता है रूस और यूक्रेन का वॉर चल रहा है, ठीक है, ये रूस और यूक्रेन का युद्ध चल रहा है, जिसके चलते बार बार अमेरिका की तरफ से भारत पर दबाव बनाया गया, आप क्या करो, आप रूस की आलोचना करो। रूस की आलोचना की बात बार बार अमेरिका की तरफ से कही गई, बट भारत ये चीज नहीं कर पा रहा है। और जितने भी आप लोग देखोगे यूएन में जितने भी प्रस्ताव आए हैं रूस को लेकर, उसमें भारत क्या रहा है, एब्सेंट रहा है, अनुपस्थित रहा है। तो इसका मतलब हम रूस के प्रति अपनी पुरानी मित्रता का कहीं ना कहीं पर पुरानी मित्रता का एक हर्जाना दे रहे हैं रूस को, है ना, स्पष्ट करने की कोशिश कर रहे हैं कि रूस हमारा ओल्ड फ्रेंड है, तो उसके लिए हम जब भी वो संकट में होगा तो हम खड़े होंगे। यह चीज अमेरिका को अच्छी नहीं लगती, है ना। अमेरिका पूरी तरह से चाहता है कि भारत जो है वो अमेरिका के खेमे में चला जाए, बट भारत, आपको भी पता है ना कि भारत खुद सुपर पावर बनना चाहता है, तो हमारी खुद की महत्वाकांक्षाएं बड़ी हैं, तो कैसे हम अमेरिका के ऐसे ग्रुप में चले जाएं जहां पर अमेरिका सुप्रीम है और भारत को जूनियर के रूप में देखा जाएगा, सबसे बड़ी चीज। तो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां पर समझने की कोशिश करिएगा जिसको लेकर यूपीएससी मेंस में सवाल पूछ सकता है, वो ये कि ये जो अंतर्राष्ट्रीय आयोग होते हैं, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय आयोग, इसमें भारत को जानबूझ के टारगेट क्यों किया जाता है? क्यों? क्योंकि भारत पर एक नैतिक दबाव बनाने का प्रयास होता है, है ना, एक मनोवैज्ञानिक स्तर पर भी दबाव बनाने का प्रयास होता है। इस तरह की रिपोर्ट दिखाकर क्या कर लेंगे, सरकार पर दबाव क्रिएट करना है ताकि क्या कर सके अमेरिका, बार्गेनिंग कर सके, है ना। वरना अमेरिका के में ही एक आयोग भारत के खिलाफ लगातार चार साल से ये बोल रहा है तो अमेरिका उस पर कार्रवाई नहीं कर सकता है या अमेरिका उसको रोक नहीं सकता है, रोक सकता है ना, बट रोका नहीं जाता है, है ना। एक तो ये कंडीशन है। अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं में अगर आप देखोगे ना, खास करके बड़ी शक्तियों का दबदबा रहता है, बड़ी शक्तियों का दबदबा रहता है, और ये बड़ी शक्तियां जो उन संस्थानों से बुलाती हैं आयोग से, वो वही बोलते हैं, और उसमें खास करके भारत को हमेशा ही अंतर्राष्ट्रीय संस्था, आप कोई भी रिपोर्ट उठाकर देख लो, भारत की रियायत जो है वो अच्छी नहीं निकाली जाती है। तो उसका कारण ये है कि भारत को लक्षित किया जाता है। अब दूसरी चीज, एक दूसरा सिक्के का दूसरा पहलू भी है, क्या इस रिपोर्ट में कुछ सच्चाई है क्या? ठीक है, सरकार तो इस चीज को ऑब्वियस सी बात है भारत में इतनी कंडीशन खराब नहीं है जितना रिपोर्ट में बताया गया है। बहुत सारी चीजें बोली गई हैं कि जैसे गौ हत्या को लेकर, भीड़ हिंसा को लेकर इस तरह से चीजें हो रही हैं, मुस्लिमों को टारगेट किया जा रहा है, ये रिपोर्ट ने क्लियरली चीजें बोली हैं, है ना। हमें आंसर में वो हमारे इंपॉर्टेंट नहीं है, हम लिख भी नहीं सकते हैं। बट मेन चीज अगर ऐसा कुछ है, है ना, कुछ हद तक अगर पाँच से दस परसेंट ऐसी घटनाएं हैं भी, तो सरकार को प्रयास करना होगा कि इनको कर्ब करे, है ना। सरकार को भारत में प्रयास करना होगा कि अगर इस तरह की कहीं पर कोई कंडीशन हो भी रही है, या जैसे भीड़ हत्या के मामले कहीं पर राजस्थान वगैरह में आप लोग देखते हो, या पूर्व पूर्व भारत में जो है, पूर्वी भारत जो है उसमें वहां पर ऐसी घटनाएं देखने को मिलती हैं, तो ऐसी सिचुएशन में भारत को ये चीज़ करनी होगी कि इस चीज़ों को कंट्रोल करे। तो इससे कंट्रोल होगा तो इवन हालांकि रिपोर्ट में कंडीशन कितनी अच्छी होगी ये डिपेंड करता है कि ये संस्थान किस तरह से भारत के साथ बिहेव करते हैं, बट हमें अपने स्तर पर चीज़ों को बेटर रखना है। तो ये पूरा मुद्दा हम लोगों ने बहुत ही गहराई से समझने का प्रयास किया, जिससे आप लोगों को भारत और अमेरिका के संबंधों में फिलहाल हालिया घटनाक्रम क्या चल रहा है उसको हम लोगों ने अच्छे से देखा, और साथ में आपने यह भी देखा, अगर यूपीएससी मेंस में पूछता है कि यह जो अंतर्राष्ट्रीय संस्थान है ये क्यों भारत को टारगेट करते हैं, तो मुझे लगता है इसका आंसर आप लोग बहुत अच्छे से बता पाओगे। ठीक है, तो आप लोग टेलीग्राम वगैरह ज्वाइन कर सकते हो भाई, अगर आप लोगों को पीडीएफ वगैरह चाहिए तो बहुत सारे पीडीएफ और करंट अफेयर वहां पर शेयर होता रहता है। ठीक है, आप लोग चाहें तो हिस्ट्री में जाकर देख सकते हैं टेलीग्राम के डेली करंट अफेयर से रिलेटेड कुछ चीज़ें, या जो प्रोग्राम चल रहा है 500 सीरीज उसको लेकर पीडीएफ वगैरह वो सब वहां पर शेयर होता है, तो आप लोग ज्वाइन कर सकते हो, तो आपको बहुत सारा फायदा हो सकता है। अगर किसी बच्चे को मेंटोरशिप प्रोग्राम में जुड़ना हो तो यहाँ पर आप जुड़ सकते हो इस नंबर पर कॉल करके। मेंटोरशिप प्रोग्राम का टारगेट प्रीलिम्स 2024 में 130 नंबर से ज़्यादा लाना है और मेंस में लगभग लगभग 820 से ज़्यादा नंबर लाना मेंटोरशिप प्रोग्राम का टारगेट है। तो जो बच्चे लगातार तैयारी कर रहे हैं उनको समझ में भी आ रहा होगा कि उनका स्तर किस तरह से इंप्रूव होता चला जा रहा है। ठीक है भाई, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखें, अपनी पढ़ाई को बहुत अच्छे तरीके से करते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।